नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिक और DEPENDENTS के लिए September महीना का पार्ट नाइन वीडियो आ गया है, तो उसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट वैकेंसीज को डिस्कस करेंगे। उसके पहले मैं एक चीज़ इंपॉर्टेंट है वो आपको मैं बता देना चाह रहा हूँ। आपको कई बार क्या होता है, आपको वीडियोस मिल नहीं पाते हैं, तो उसका एक उपाय है, आप यूट्यूब पे जाएं, SAINIK WELFARE RESEARCH टाइप करें और SAINIK WELFARE RESEARCH टाइप करते हैं ये लोगो इस टाइप का आ जाएगा। वहाँ पे आप वीडियोस में जाएं और वीडियोस में जाते ही आपको लेटेस्ट वीडियोस मिल जाएंगे जो कि लेटेस्ट हैं और एक सीक्वेंस से आपको वीडियोस मिल जाएंगे। रीज़न बिहाइंड, कई बार क्या होता है, आप सब्सक्राइब भी कर लेते हैं, बेल आइकन को भी दबा लेते हैं, बट आपको नोटिफिकेशंस नहीं मिल पाते हैं क्योंकि ट्रैफिक ज़्यादा हो जाने की वजह से वो आपको नहीं मिल पाते किसी भी कारणवश। तो हो सकता है उसके लिए आप रेगुलरली इसको चेक करते रहें सो दैट आपको ये अपडेट्स, रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहें। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग JOBS को डिस्कस कर लेते हैं। इस, इस जो ये जो है ये पार्ट नाइन वीडियो है, September का पार्ट नाइन। पिछले प्रीवियस वीडियोस को आप देख लें, जितने भी आपके जो कमेंट्स हैं वो आपके जवाब उसमें मिल जाएंगे। सबसे पहले हम गवर्नमेंट जॉब से स्टार्ट करते हैं हर बार, और इस बार भी हम गवर्नमेंट जॉब से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला जो है वो आया है Mazagon Dock Ship Builders Limited. इसमें कॉन्ट्रैक्चुअल VACANCY है पूर्व सैनिकों के लिए और बाकी कैंडिडेट्स के लिए भी है, बट इसमें पूर्व सैनिकों के लिए भी यहाँ पे प्रेफरेंस मिल रहा है। और ये इसमें टेक्निकल वैकेंसीज ज़्यादा पे हैं, ज़्यादा हैं, जिसमें कि आप यहाँ पे देख सकते हैं driver, electrician, electronic mechanic, fitter and और भी काफ़ी इसमें वैकेंसीज हैं। तो जितने भी हमारे टेक्निकल स्किल्स हैं जिनके पास है, पूर्व सैनिकों के पास, या टेक्निकल, अ, साइड से हैं, जो टेक्निकल साइड से उनका ट्रेड है, तो उनके लिए अच्छा है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे वैकेंसीज हैं। इसके इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। इसमें सैलरी स्ट्रक्चर अच्छा था इसलिए मैं इसको ये कंसिडर किया। यहाँ ग्यारह September से स्टार्ट है और इसका लास्ट डेट है एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस। इसका सैलरी स्ट्रक्चर भी आप देखेंगे तो बहुत ही बढ़िया इसमें सैलरी यहाँ ऑफर कर रहे हैं और बाकी सब अलाउंसेस वगैरह सब कुछ यहाँ पे है, बट ये कॉन्ट्रैक्चुअल VACANCY है। और ये लोकेशन कौन सा है? ये लोकेशन मुंबई लोकेशन का है। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डिटेल चेक कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो VACANCY है वो हमारे जे एंड के के पूर्व सैनिकों के लिए है, High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh at Srinagar. मैंने जे एंड के के लिए प्रीवियस में भी बनाया था, जो उनका को-, पुलिस कांस्टेबल का VACANCY आया था। इसके अलावा, इसके अलावा माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड का VACANCY आया था। इसके अलावा और काफ़ी सारे वैकेंसीज में बीच बीच में लाते रहता हूँ, बट वहाँ का जो अपडेट्स हैं, जॉब अपडेट्स कंपैरेटिवली कम होते हैं, तो आप थोड़ा सा कंसिडर करें। मैं और भी कोशिश कर रहा हूँ लाने का। अच्छा, इसमें काफ़ी सारे वैकेंसीज हैं, junior assistant, steno typist, system officer and system assistant. इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल हो रहा है दो September दो हज़ार चौबीस से एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस इसका लास्ट डेट है।
अब यहाँ पे जूनियर असिस्टेंट यानी क्लरिकल ग्रेड का है, तो आप इसमें देख सकते हैं क्या क्वालिफिकेशन है। DEFENCE ग्रेजुएशन के बेस पे भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। स्टेनो का है, इसके अलावा सिस्टम ऑफिसर के लिए है, तो सिस्टम ऑफिसर के लिए भी जो क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। बाकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, वहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। डेट्स मैंने बता दिया, इंपॉर्टेंट डेट्स, उसको ध्यान में रखेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट VACANCY वो है, मैं इसको पहले डिस्कस कर चुका हूँ, इसको दोबारा से इंक्लूड किया हूँ क्योंकि इसका जो डेट है वो एक्सटेंड हो चुका है। Inland Waterways Authority of India Limited Noida location के लिए, ये नोएडा उत्तर प्रदेश के लिए लोकेशन के लिए है और एक बहुत बढ़िया VACANCY है। मैं एक बार रिमाइंड कराना चाह रहा था क्योंकि उत्तर प्रदेश साइड से मेरे को कमेंट्स आ रहे थे। तो यहाँ देखिए पूर्व सैनिकों के लिए बहुत सारे अच्छे VACANCY हैं और पूर्व सैनिकों के साथ साथ CAPF को भी यहाँ पे आप ध्यान में रखेंगे, जो वैकेंसीज हैं फास्ट मझगांव डॉक यहाँ पे भी ये सब जो है CAPF को भी वो कंसिडर कर रहे हैं, तो आप वहाँ पे भी CAPF के अगर पूर्व सैनिक यहाँ पे देखते देख रहे हैं तो वो भी ध्यान रखेंगे। यहाँ पे store keeper, dredge control operator, junior accounts officer, काफ़ी सारे यहाँ पे वैकेंसीज हैं, स्टाफ कार ड्राइवर। तो आप अपने चॉइस के हिसाब से अपने एजुकेशन स्किल के अनुसार आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। एमटीएस के लिए भी है। और यहाँ पे एक चीज़ है, आप देखेंगे कि जितने भी इनके जो वैकेंसीज हैं उसमें ये एक सर्विसमैन को प्रीफर कर रहे हैं। यहाँ देखें, आप दिखा देता हूँ आपको, जैसे लाइसेंस इंजन ड्राइवर, यहाँ preference will be given to ex serviceman. इसके अलावा पैरामिलिट्री फोर्सेस को भी ये प्रेफरेंस दे रहे हैं। तो आप इसका नोटिफिकेशन नंबर के साथ सब कुछ आप देख लीजिएगा। आपको इसका नोटिफिकेशन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके पास क्या स्किल है, आप कौन से ट्रेड से हैं, आपका क्वालिफिकेशन क्या है, उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फिल कर लें, खुद देख लें, क्योंकि एक एक पोस्ट को, को अगर मैं डिफाइन करूँगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो। इसके बाद ड्राइवर है, एमटीएस है, एमटीएस में केवल मैट्रिक पास चाहिए, तो एमटीएस के लिए भी अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद और भी गवर्नमेंट JOBS को हम लोग देख लेते हैं या डायरेक्ट JOBS को भी देखेंगे। जो चौथे नंबर का JOB है वो है ग्राम ROZGAR सेवक। ये ओडिशा के पूर्व सैनिकों के लिए है और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज VACANCY आया हुआ है। अब एक चीज़ इसमें माइनस पॉइंट क्या है, तो ये जो सैलरी ऑफर कर रहे हैं वो काफ़ी कम है, बट यहाँ पे क्या है, ये कॉन्ट्रैक्चुअल JOB है। तो एक चीज़ है कि आप अपने लोकल में इसको कर सकते हैं, लोकल अपने पंचायत लेवल पे आपको ये एक मौका मिल रहा है। और दूसरा चीज़ क्या है कि इसमें आप अपना बिजनेस या कोई दूसरा JOB करते हुए भी, अपना बिजनेस करते हुए भी इसको कर सकते हैं। तो ये आप मतलब एक अच्छा अपॉर्चुनिटी लगा मेरे को। तो झारसुगुड़ा डिस्ट्रिक्ट में दो VACANCY है, इसका लास्ट डेट है 9 अक्टूबर 2024। उसके बाद रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है 4 VACANCY, लास्ट डेट आप देख सकते हैं 30 September 2024। अच्छा, ये जितने ये है, ये जो VACANCY है, इसके लिए आप ऑफलाइन आवेदन करना है। तो ऑफलाइन के लिए मैं एप्लीकेशन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वो फॉर्म फिलअप करके ऑफलाइन मोड में इसको जमा करना है अपने डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में।
उसके बाद गंजाम डिस्ट्रिक्ट 11 VACANCY है, लास्ट डेट है 21 September 2024। उसके बाद बौद्ध, बौद्ध डिस्ट्रिक्ट का है 2 VACANCY, लास्ट डेट 25 September 2024। Nayagarh के लिए 5 VACANCY है, लास्ट डेट 23 September 2024। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए? 10+2 चाहिए, ओडिया आना चाहिए, ओडिया बोलना, लिखना और पढ़ना आना चाहिए। इसके अलावा आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। तो ये अगर है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एक सर्विसमैन के लिए अपर एज लिमिट दिया हुआ है। और एक चीज़ इन्होंने मेंशन किया है कि जो भी पूर्व सैनिक हैं, जो सर्विंग soldiers हैं, जिनका 6 महीना से ज़्यादा बाकी है रिटायर होने के लिए, वो इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। 6 महीने से कम वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख लेंगे, वहाँ पे मैं इसको डिस्क्राइब कर दूंगा, मैं शेयर कर दूंगा। उसके बाद एयर VETERANS के लिए VACANCY आया है, मैं इसीलिए पहले ही मेंशन कर दिया हूँ, ये ओनली फॉर एयर VETERANS है। इसमें एनसीओ के लिए VACANCY है, office admin in Himil research company private limited एक VACANCY, और सेम कंपनी में फैक्ट्री एडमिन यानी office admin and factory admin के लिए VACANCY है एनसीओ के लिए। यहाँ salary as per company norms, salary उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया, लेकिन सैलरी इनका ठीक ठाक रहता है। लोकेशन बैंगलोर के लिए है, maximum age 47, last date to apply 19 September 2024, link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम लोग स्विच करते हैं DEPENDENTS के लिए। एक सर्विसमैन और CAPF के लिए यहाँ पे समाप्त हो गया। DEPENDENTS के लिए JOB जितने भी हैं वो JOB FAIR का है। तो job vacancies in capital protection force at Maharashtra Gadchiroli from 16 September 2024 to 20 September 2024। यहाँ organise by career centre Gadchiroli Maharashtra. अब यहाँ JOB FAIR का वेन्यू क्या है आप देख सकते हैं, ये इसका वेन्यू है स्क्रीन के ऊपर। इसका टाइमिंग देख लें, 16 September में 12 बजे से स्टार्ट हो जाएगा और ये चलेगा 20 September 2024 12 बजे तक, यानी ये 16 से 20 September तक चलेगा। इसका टाइमिंग आप देख सकते हैं। इसमें 500 वैकेंसीज एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। एक कंपनी आएगी यहाँ पे जो हमने डिस्कस किया। उसके बाद नेक्स्ट JOB FAIR है टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा, ये मतलब ये कंपनी है टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड, ये ओडिशा संबलपुर में होगा 19 September 2024। ऑर्गेनाइज किया जा रहा है career centre Sambalpur Odisha. Job fair है आईटीआई हीराकुड, ये लोकेशन आप ध्यान में रखेंगे, आईटीआई हीराकुड। और इसका टाइमिंग क्या रहेगा और डेट है 19 September 2024 10 बजे से लेके 5 बजे तक शाम को, ये टाइमिंग है। उसके बाद यहाँ इसका डिस्क्रिप्शन में इंपॉर्टेंट क्या है वो देखिए। ये फीमेल कैंडिडेट के लिए है, यानी जो भी फीमेल डिपेंडेंट है वो यहाँ पे जा सकते हैं। 10th हो, 12th हो, आईटीआई हो, डिप्लोमा हो, वो जा सकते हैं। लोकेशन में मैंने बता दिया ये केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए है।
उसके बाद नेक्स्ट है बांका बिहार। यहाँ 19 September 2024 को है। JOB fair career centre Banka Bihar के द्वारा ये ऑर्गेनाइज होगा। इसका लोकेशन आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, टाइमिंग भी आप देख सकते हैं एक बजे से चार बजे तक, 19 तारीख को है। अब ये यहाँ जो जाएंगे यहाँ पे कैंडिडेट, तो वो टेंथ क्लास के टेंथ पास हो सकते हैं, ट्वेल्थ आईटीआई कैंडिडेट जा सकते हैं। एज यहाँ पे दिया हुआ है 18 से 45 इनको चाहिए। तो यहाँ पे CAPF भी अगर हैं, वो अगर ROZGAR की तलाश में है तो अप टू 45 हैं, या देखिए यहाँ पे JOB FAIR में CAPF भी जा सकते हैं, एक सर्विसमैन भी जा सकते हैं। अगर उनको मिलता है मौका, अच्छा कंपनी में अगर प्लेसमेंट मिल जा रहा है तो वो वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि VETERANS का वहाँ पे डिमांड रहता है, क्योंकि एक्सपीरियंस कैंडिडेट उनको मिल जाते हैं तो वो उनको रख लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है free JOB fair at Mahindra institute at Odisha Khurda. ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है कैरियर सेंटर खुर्दा ओडिशा। ये महिंद्रा इंस्टीट्यूट बारामुंडा इसका वेन्यू है, JOB FAIR वेन्यू है महिंद्रा इंस्टीट्यूट बारामुंडा। यहाँ पे आठ कंपनीज आएंगी। कौन कौन सी कंपनीज देखिए, फेमस कंपनीज हैं, TVS, TVS spare parts, Foxconn, Hero, Bharat FIH, बाकी आप कंपनीज को यहाँ पे देख सकते हैं। आठ कंपनीज हैं। इसका टाइमिंग देख लें, 20 September 2024 10 बजे सुबह से शाम को 4 बजे तक। तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अच्छी अच्छी कंपनीज आ रही हैं यहाँ पे। Ex serviceman, CAPF, dependents यहाँ जाएं और यहाँ पे आप चेक कर लें। उसके बाद नेक्स्ट है micro JOB fair at Tamil Nadu. Tamil Nadu के लिए मेरे पास कमेंट्स आया था, मेरे को बहुत अच्छा लगा। मैं आने वाले वीडियोस में डेफिनेटली अपडेट करूंगा तमिलनाडु, केरला, सदर्न साइड के लिए भी। तो तिरुवल्लूर के लिए लोकेशन के लिए है 20 September 2024, organised by career centre Tiruvallur Tamil Nadu. अब यहाँ देखें, ये बहुत बढ़िया है, यहाँ पे ऑफर अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। इसका जो एड्रेस है वो देख लें, ये JOB FAIR वेन्यू का एड्रेस क्या है ये आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। इसका टाइमिंग देखें, 20 September 2024 10 AM से 3 PM इसका टाइमिंग है। तो इसको नोट डाउन कर लेंगे और वहाँ पे जाके इसका आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है JOB FAIR Bihar Bhagalpur 20 September 2024 to 21 September 2024, यानी 20 और 21 September को यहाँ पे ऑर्गेनाइज होगा। Organised by career centre Bhagalpur Bihar. इसका वेन्यू देख लें, ये वेन्यू है, कहाँ होगा वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद इसका टाइमिंग भी इंपॉर्टेंट है, तो टाइमिंग आप देख लें 10 बजे से स्टार्ट हो जाएगा 20 September में, और ये 21 September 3 बजे तक चलेगा, दोपहर को 3 बजे तक। तो ये टाइमिंग आपको पता होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट है JOB fair Sultanpur Uttar Pradesh, organised by career centre Sultanpur Uttar Pradesh. आप इसका वेन्यू देख लें, वेन्यू इंपॉर्टेंट है।
वेन्यू, वेन्यू को आप ध्यान रखेंगे। अब इसमें सात कंपनियां आ रही हैं, बहुत बड़ा JOB FAIR है ये तो। उसके बाद लिस्ट ऑफ कंपनीज कौन कौन से हैं, Checkmate Securities Private Limited, Gravity, Flipkart, Amazon, Paytm, Sign Services, Alex Technology, ये सब कंपनीज आ रहे हैं। इसका टाइमिंग देख लें, 21 September 2024 11 बजे से 3 बजे के बीच में लगेगा। तो पूर्व सैनिक, CAPF, dependent सभी जाएं और वहाँ पे यहाँ पे जाके ना चेक कर लें, कोई अच्छा VACANCY मिलता है तो आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ जाएं तो आप एक सीवी बना लें बढ़िया सा, अपने डॉक्यूमेंट्स का फोटोकॉपी लेके जाएं, रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स ले जाएं, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट जितने भी हैं वो आप लेके जाएं। इसके अलावा पुलिस वेरिफिकेशन आप ऑनलाइन करा के रखें, वो बहुत काम करता है, क्योंकि हर JOB में गवर्नमेंट JOB हो, प्राइवेट JOB हो या एम एन सीज किसी भी, भी आप ज्वाइन कर रहे हैं, वहाँ पे ये सब जो डॉक्यूमेंट्स हैं खास करके मैं जो बताया वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा, एक चीज़ जो है मैं आपको बता दिया, कई बार हमारे पास कंप्लेन आता है कि आपका वीडियो अपडेट मिल नहीं पाया, तो मैं वही तरीका आपको बता दिया हूँ। यूट्यूब पे जाएं, SAINIK WELFARE RESEARCH टाइप करें, वहाँ पे आपको ये इस टाइप का लोगो मिलेगा, ये लोगो मिल जाएगा आपको। और वहाँ पे आप होम नहीं वीडियोज़ सेक्शन में जाएं और वहाँ पे लेटेस्ट वीडियो जितने हैं वो आप एक बार देख लें जितने। वैसे मैं एक सीक्वेंस से बनाता हूँ video, September part 6, 7, 8, किसी किसी में सीक्वेंस छूट जाता है, बट आप उसको एक सीक्वेंस वाइज वहाँ पे आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप टेलीग्राम यूज़ कर रहे हैं तो टेलीग्राम चैनल को फॉलो करें, क्योंकि वो आपको JOBS के साथ साथ important welfare updates, short notice में जितने वैकेंसीज आते हैं मैं टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर देता हूँ। इसके अलावा लास्ट ऑप्शन है आपके पास व्हाट्सएप चैनल, तो व्हाट्सएप चैनल को भी आप, अ, यूज़ कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप चैनल भी है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको फॉलो करते रहें ताकि आपको, आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। बट सबसे कारगर तरीका जो है मैं आपको बताया, SAINIK WELFARE RESEARCH YouTube channel पे जाएं, वहाँ टाइप करके इस तरह से आप सर्च करेंगे तो आपको कोई भी अपडेट छूटेगा नहीं आपसे। Thanks for watching, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।